Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। मुझे इत्र की गंध पसंद नहीं, मुझे शील की गंध, चरित्र की गंध, धर्म की गंध, सबसे अधिक विश्वविद्यालय की सुगंध पसंद है। ऐसा कहना था भारतीय शिक्षा क्रांति के अग्रदूत महामना मदन मोहन मालवीय जी का। मदन मोहन मालवीय जी उन महान विभूतियों में से एक हैं जिन्होंने राष्ट्र निर्माण का सपना देखा और उसे मूर्त रूप प्रदान किया। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जैसे प्रतिष्ठित शैक्षणिक संस्थान की स्थापना करने वाला यह उदारचित महामानव स्वयं में एक संस्था है। निश्चय ही इनके बारे में जानना और समझना अत्यंत आवश्यक है। बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी पंडित मदन मोहन मालवीय का जन्म 25 दिसंबर 1861 को इलाहाबाद में हुआ था। इनके पिता का नाम पंडित ब्रजनाथ और माता का नाम श्रीमती भूना देवी था। मूल रूप से इनके पूर्वज मालवा प्रांत के निवासी थे, इसीलिए इन्हें मालवीय कहा जाता था। एक धार्मिक परिवार में पले बढ़े मदन मोहन मालवीय को धार्मिक संस्कार विरासत में मिले थे। अपने पिता और दादा की तरह मालवीय जी भी धार्मिक प्रचार करने के इच्छुक थे, परंतु परिस्थितियों के दबाव के चलते उन्हें अध्यापन में आना पड़ा। परंतु धार्मिक संस्कारों ने इनके भावी व्यक्तित्व को प्रभावित अवश्य किया। मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद इन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त की और इसके बाद इलाहाबाद में आकर विद्यालय में अध्यापन करना प्रारंभ कर दिया। अपने व्यवहार और पढ़ाने की विशेष शैली के कारण मालवीय जी अपने विद्यार्थियों के बीच काफ़ी लोकप्रिय थे, लेकिन असाधारण प्रतिभा के धनी पंडित मदन मोहन मालवीय जी का कार्यक्षेत्र केवल अध्ययन अध्यापन तक सीमित नहीं था। वह राजनीति में भी सक्रिय भूमिका निभाना चाहते थे और इसकी शुरुआत हुई अठारह सौ छियासी ईस्वी में, जब उन्हें अपने गुरु आदित्य राम भट्टाचार्य के साथ कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में भाग लेने का मौका मिला। बाद में उन्होंने कांग्रेस में अपनी एक खास जगह बना ली और स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भूमिका निभाई। महामना चार बार कांग्रेस के अध्यक्ष क्रमशः वर्ष 1909, 1918, 1932 तथा 1933 में रहे। मालवीय जी ने कांग्रेस के नरम दल और गरम दल के बीच एक जोड़ने वाली कड़ी के रूप में कार्य करते हुए राजनीतिक स्तर पर अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की और स्वतंत्रता संग्राम के पथ प्रदर्शक बने। महामना मालवीय जी का योगदान केवल अध्यापन और राजनीति तक ही सीमित नहीं है। स्वभाव से शालीन, विनम्र, उदारचित और सादा जीवन व्यतीत करने वाले मालवीय जी की पहचान एक सफल शिक्षाविद, पत्रकार, संपादक, समाज सुधारक, वकील और एक कुशल वक्ता की भी है। अठारह सौ छियासी ईस्वी में जब उन्होंने कांग्रेस अधिवेशन में भाषण दिया तो कालाकांकर के राजा रामपाल सिंह उनसे बहुत प्रभावित हुए और उनसे हिंदुस्तान नामक साप्ताहिक समाचार पत्र का संपादक बनने का अनुरोध किया। मालवीय जी ने संपादक बनने का प्रस्ताव स्वीकार कर हिंदुस्तान को लोकप्रियता के शिखर पर पहुंचाया। तत्कालीन सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक समस्याओं पर उनके द्वारा लिखे गए निर्भीक लेखों और टिप्पणियों को बहुत सराहा जाता था। मालवीय जी ने बाद में इंडियन ओपिनियन, लीडर, मर्यादा, सनातन धर्म, हिंदुस्तान टाइम्स तथा अभ्युदय का संपादन भी किया। इस प्रकार उन्होंने भारतीय पत्रकारिता को नया आयाम प्रदान करते हुए अपना अविस्मरणीय योगदान दिया। स्टॉप।